तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime tak की कहानी के इस एपिसोड में। आज मंडे, सोमवार का दिन, नए हफ्ते की शुरुआत। उम्मीद यही है कि पूरी crime tak फैमिली की जो छुट्टी है, संडे है, वो अच्छी गुजरी होगी। हालांकि अब धीरे धीरे लॉकडाउन के बाद ज़िंदगी ढर्रे पर आ रही है, आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ें खुल रही हैं। आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ऐलान किया शाम को कि अब दिल्ली में भी बहुत सारी रियायतें और छूट मिल रही हैं, जैसे auto rickshaw, e rickshaw, rickshaw ये अब चलेंगी, सवारी एक एक बैठेगा, डीटीसी की बसें चलेंगी, लेकिन 20 लोग एक बस में हो सकते हैं। तमाम मार्केट बाज़ार ये सब खुले हैं, इवन स्टेडियम भी अब खोल दिया, लेकिन पब्लिक वहाँ नहीं जा सकती है। जो स्पोर्ट्समैन है, प्लेयर्स हैं, वो जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं, बाकी चीज़ें कर सकते हैं। School, college, saloon, spa, mall, cinema hall ये बंद रहेंगे। कैब भी अब खोलने का फैसला कर लिया गया है। तो कुल मिलाकर, और उसका असर भी दिखा, चूँकि लॉकडाउन 4 ख़त्म हुआ और 17 तारीख को आज से थोड़ी सी दिल्ली की आबोहवा बदली बदली लगी। सड़क पे गहमा गहमी थी, भीड़ थी, गाड़ियों का शोर था। आने वाले दिनों में अब लगता है फिर वैसी ही दिल्ली देखने को मिलेगी जैसा लॉकडाउन से पहले हम लोग देखा करते थे। लेकिन कुल मिलाकर ये भी है कि कब तक कोरोना के साए में लोग घरों में कैद रहकर जिए, ये चीज़ें भी होनी चाहिए, लेकिन एहतियात और सुरक्षा भी ज़रूरी है। तो मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग, 2 गज़ की दूरी, ये भी इसको पालन अगर करते रहें तो शायद हम अपने रोज़मर्रा के काम करते हुए भी कोरोना से ख़ुद को बचा सकते हैं। 1 लाख केस टच कर गया इंडिया में आज कोरोना पॉजिटिव के मामले में। मुझे याद है कि 1 मई से पहले 50,000 भी नहीं हुआ था पूरा, और आज 18 है, तो लगभग 18 दिनों में ही जो पिछले 2.5-3 महीने में 50,000 तक हम पहुँचे, वो करीब 17-18 दिनों में उसका डबल हो गया, 1 लाख केसेस हो गए। लेकिन बाकी देशों के मुकाबले शुक्र ये कि हमारे यहाँ जो मृत्यु दर है वो कम है, करीब 3,000 लोगों की अभी तक मौत हुई है। महाराष्ट्र अब भी पहले नंबर पर है, गुजरात है, दिल्ली है, और रिकवरी रेट भी अपने यहाँ बहुत ज़्यादा है। जो 1 लाख पॉजिटिव है उनमें से करीब 30,000 के आसपास ठीक भी हो गए, तो एक अच्छी चीज़ है। अब आज की कहानी पर आते हैं। ये कहानी मुझसे और मेरे करियर और मेरे प्रोफेशन से भी बड़ा करीब और जुड़ा हुआ है। जब मैं न्यूज़पेपर से टीवी में आया, आज तक मैंने नया नया ज्वाइन किया, उस दौर में HONOR KILLING नाम का एक शब्द बड़ा गूंजा करता था। अब चूँकि मैं क्राइम reporter और किसी किलिंग के साथ ऑनर लिखा हो तो मेरे लिए अटपटा था, और मुझे उस वक्त सही मानों में HONOR KILLING का मतलब नहीं मालूम था <coughs> क्योंकि ये वो क्राइम नहीं था जो हमेशा होता है या जिसके बारे में हम लोग जानते हैं।
और आईपीसी में भी इस हिसाब से कहीं पे मतलब होगा, लेकिन हम लोगों की नज़र आमतौर पर उन जुर्म की कहानियों पे पड़ती है या उस क्राइम के जो ज़्यादातर होता है। तो HONOR KILLING मेरे लिए भी बड़ा नया शब्द था। तो शुरू में पता किया तो पता चला कि इज़्ज़त के लिए किया गया खून या इज़्ज़त के लिए किसी को मारना, उसको HONOR KILLING कहते हैं। तब भी पूरी बात समझ में नहीं आई। मुझे लगा कि ये तो बहुत सारे ऐसी हादसे ज़िंदगी में होते हैं जिसमें आदमी अपने आप को बचाने के लिए या कुछ और वजह से मार देता है, तो मुझे लगा इसमें कुछ गलत नहीं है। लेकिन जब फिर धीरे धीरे सच्चाई पता चली तो फिर एक पूरी तस्वीर ही बदल गई और मेरी सोच भी बदल गई। और इत्तेफाक से उस वक्त मुझे मेरे बॉस उदय शंकर हुआ करते थे, जो अभी स्टार इंडिया के पूरे एशिया वेशिया के हेड हैं। तो एक HONOR KILLING मुजफ्फरनगर में हुई थी, ये वेस्टर्न यूपी की बात है, बिल्कुल शुरू शुरू की बात है। और मुझे याद है तब तक मैं सिर्फ क्राइम रिपोर्टिंग ही किया करता था। टीवी में reporter और anchor दो अलग अलग चीज़ें होती हैं, तो मेरा जुनून था क्राइम रिपोर्टिंग। anchor बनने का कभी सोचा नहीं है और आज भी कभी मुझे लगता है कि reporter जो ज़्यादा है वो बेहतर होता है, क्योंकि आप फील्ड में होते हैं, आप हर दिन कुछ ना कुछ नया करने को मिलता है। अपनी अपनी सोच है। तो उस वक्त क्राइम रिपोर्टिंग कर रहा था, शुरुआत थी मेरी। <clears throat> तो मुझे मुजफ्फरनगर में एक ऐसा ही केस हुआ, 2003 या 4 की बात है। तो मैं गया, वहाँ एक लोकल जर्नलिस्ट हुआ करते थे एक लोकल न्यूज़पेपर में, उससे मुलाकात हुई, पूरी स्टोरी के बारे में डिटेल में समझा। हाँ, कहानी उस वक्त ये थी कि एक लड़का लड़के को जला दिया गया था। अब ज़िंदा जलाया गया या मार कर जलाया गया था ये कंफर्म नहीं हुआ था, लेकिन उस जगह गए जहाँ पे राख तब भी पड़े हुए थे, सब कुछ था। गांव में कोई बोलने को तैयार नहीं था, बल्कि गांव के लोग मना कर रहे थे कि हम लोग अंदर न जाएं, खतरा है। और तब उसी दौरान मैं खाप panchyat के बारे में पहली बार सुना। तो मैंने आप और बाकी सब चीज़ें तो सुनी थी, खाप क्या होता है ये नहीं मालूम था। तो खाप panchyat पहली बार मेरे कानों में ये शब्द किसी ने उतारा। तो उस स्टोरी को कवर की, कहानी समझी। कहानी कुल मिला के उसमें ये थी कि एक लड़का था, एक लड़की थी, दोनों उसी गांव के रहने वाले थे, दोनों में प्यार हो जाता है और दोनों भाग के शादी कर लेते हैं। गांव वालों को पता चलता है। उनका कहना था कि गोत्र के हिसाब से दोनों <clears throat> रिश्ते में भाई बहन लगते हैं, क्योंकि लड़के की माँ और <clears throat> लड़की के जो पिता और घर वाले थे वो एक ही गांव में सब रहते थे। तो उस हिसाब से आप चाहे उस कास्ट या बाकी के हों ना हो, लेकिन उनका कुछ ये था। तो उस वजह से उन दोनों को पकड़ के लाया गया और बाकायदा दोनों को सज़ा दी गई। panchyat में फैसला हुआ कि दोनों को मार दो, दोनों को मार दिया गया।
ये कहानी थी, लेकिन इस कहानी से ज़्यादा मुझे जो साइट की कहानी उस दिन पता चली थी वो ज़्यादा रोंगटे खड़े करने वाली थी। जिस पत्रकार, जिस जर्नलिस्ट के साथ मैं उस गांव में इस स्टोरी को कवर करने गया, क्योंकि मुझे उस गांव के अंदर तक की जानकारी नहीं थी, तो एक तरह से एक टूल के तौर पर, एक हेल्प के तौर पर मैं उसको अपने साथ ले गया। उसने बड़ी मेहनत से सारी स्टोरी कराई। मुझे याद है आज भी मैं बैलगाड़ी पर बैठ के मैंने पीटीसी की थी, जो एक reporter कैमरे के सामने आकर स्क्रीन पर बोलता है, उसको पीस टू कैमरा कहते हैं, पीटीसी, कई लोग पी टू सी भी कहते हैं। तो वो मैंने बैलगाड़ी पे चूँकि उस पूरे सीन और बाकी कहानियाँ मिलती जुलती थी तो वो की थी मैंने। लेकिन ये स्टोरी कंप्लीट करने के बाद उस लोकल जर्नलिस्ट ने मुझसे कहा कि चलिए थोड़ा घर और कुछ चाय वाय पी कर जाइएगा। तो मैं चला गया, क्योंकि मेरे साथ सुबह से लेकर रात तक था। दो दिन मैं वहीं था। तो अगले दिन उसके फिर मैंने कहा था दिल्ली लौटने से पहले आऊँगा। मैं उसके घर गया, उससे बातचीत की। तो मैंने फिर HONOR KILLING के बारे में अपनी जानकारी बढ़ाने के लिए उससे लंबी बातचीत की। उसने बहुत सारी चीज़ें बताई। एक कहानी ऐसी बताई कि मुझे यकीन नहीं हुआ कि मैं इस शख्स के साथ दो दिन से घूम रहा हूँ। उसने कहा कि यहाँ आप लोगों के लिए जो शहर से लोग आते हैं, जो बड़े-बड़े चैनल से आते हैं, उनके लिए सब बड़ी चीज़ें अजीब होती हैं। हम जब पैदा होते हैं उसी वक्त से हमारे जहन में ये डाल दिया जाता है कि ये गांव है, ये गोत्र है, ये लड़की है, इससे तुम्हारी शादी नहीं हो सकती, इसके ख़िलाफ़ जाओगे तो तुम्हारे घर वाले, लड़की के घर वाले, गांव, panchyat, खाप सब एक तरफ होंगे और सिर्फ जान ही जा सकती है। बचना है तो फिर ऐसी जगह भाग जाओ कि दोबारा तुम्हें कभी कोई सुराग तुम्हारा न मिले। उसने बताया कि उसके अपने बड़े भाई जो वहाँ पे लोकल लीडर भी थे और अच्छा खासा दबदबा था, और सगे भाई की बात बता रहा हूँ। उसने कहा ऐसे ही केस कुछ साल पहले हुआ था। एक लड़का लड़की में प्यार हो गया, दोनों ने भाग के शादी कर ली, दोनों के फैमिली वाले उसके पीछे पड़े और लड़की के घर वालों ने तो फिर भी थोड़े से मान लिया था क्योंकि लड़का अच्छा था, शहर में नौकरी करता था, पढ़ा लिखा था कि चलो अच्छा लड़का है, तो लड़के वाले इन सारी चीज़ों से हटकर एक्सेप्ट करने को तैयार थे, लेकिन लड़के के घर वाले तैयार नहीं थे। वो पहुंच गए panchyat के पास, खाप panchyat ने फैसला सुनाया, गोत्र बोला कि एक है, शादी हो नहीं सकती, रिश्ते में भाई बहन है। तो सज़ा ये दी, उस सज़ा के लिए जिस मैं लोकल जर्नलिस्ट की बात कर रहा हूँ, उसके बड़े भाई वहाँ पे उसी एक panchyat से हिस्स का भी हिस्सा थे और NETA भी थे <clears throat> राजनीतिक। उनके पास ये मामला आया। मामला आने के बाद बताया गया कि ये दोनों ने शादी की है, लेकिन गोत्र के हिसाब से ये भाई बहन है, तो अब आप सज़ा तय करो। दोनों तरफ से बात सुनी और उस लोकल जर्नलिस्ट के भाई ने फैसला सुनाया। फैसला ये था कि लड़की वाले अपने लड़के को अपने हाथ से मार दें, लड़के वाले अपने लड़के को अपने हाथ से मार दें, और ये फैसला अटल है।
इस फैसले के आगे कुछ नहीं हुआ। लड़की वालों को भी मालूम था, हालांकि वो चाहते थे कि ऐसा ना हो, कि अगर इस panchyat के फैसले के ख़िलाफ़ गए तो पूरी panchyat में फिर अलग थलग कर दिए जाएंगे, वहाँ रह नहीं पाएंगे, हुक्का पानी बंद हो जाएगा और पता नहीं क्या क्या होगा। मजबूरी में कलेजे पे पत्थर रखकर लड़की के घर वालों ने अपनी बेटी को अपने हाथ से मारा, लड़के के घर वालों ने अपने बेटे को हाथ से मारा। कोई इसका रिकॉर्ड कानून में या कहीं नहीं है, लेकिन ये हुआ। और ऐसे न जाने कितने केसेस हैं। कहते हैं कि कुछ साल पहले तक, अब थोड़ा सा कमी आई है, देश में अपने हर साल सिर्फ इज्जत के नाम पर या HONOR KILLING के नाम पर हज़ार से बारह सौ हत्याएं होती थी। मतलब एक हज़ार से बारह सौ लोगों को मार दिया जाता था, लड़के लड़कियों को, कुछ साल पहले तक की बात है। सबसे ज़्यादा कहाँ कहाँ? हरियाणा, दिल्ली देहात, पश्चिमी uttar pradesh जिसमें मुजफ्फरनगर भी आता है, पंजाब का कुछ इलाका, राजस्थान का कुछ इलाका। ये वो ख़ास जगह है जहाँ पे सबसे ज़्यादा HONOR KILLING हुई है और सबसे ज़्यादा एक्टिव खाप panchyat भी यही है। तो जब उसने कहानी सुनाई, उसके बाद मैं दिल्ली लौटा, फिर मैंने इसको पूरा आधे घंटे का एक स्पेशल शो बनाया। और इत्तेफाक की बात है, तब मैं उस वक्त तक चूँकि क्राइम रिपोर्टिंग के तौर पे सिर्फ रिपोर्टिंग करता था। रिपोर्टिंग और anchor में एक फ़र्क होता है। reporter फील्ड से भी अगर कुछ करे तो उसे मेकअप और बाकी चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन एंकरिंग करने के लिए आपको ढंग के कपड़े पहनने होते हैं, मेकअप करना होता है, स्टूडियो में बैठना होता है, लाइटिंग होती है। तो ये पहला शो था मेरी ज़िंदगी का, HONOR KILLING, जो मैं सब कुछ करके आया। तब मेरे बॉस ने कहा था कि फिर आधे घंटे का शो बन गया, तो उन्होंने कहा इसकी एंकरिंग तुम कर दो। तो मैं, मेरी हालत ख़राब हो गई। मैंने कहा मैं तो reporter हूँ, एंकरिंग कहाँ से कर सकता हूँ। एंकरिंग मतलब हम लोगों के लिए एक उस वक्त ये था कि जैसे स्टूडियो में बैठा दिया गया, आपको कोट पैंट पहन लिया, अब प्रोड्यूसर ने क्यों बोला आपको बोलना है, हालांकि सामने प्रॉम्प्टर पर भी लिखा आ रहा है, लेकिन तब ये लगता था कि लाइव है, कहीं बीच में खांसी आ गई, हिचकी आ गई, बोला नहीं गया, अटक गए, गलत बोल गए तो क्या होगा, बेइज्जती होगी। तो ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में घूमती है। तो वो समझ गए थे, तो उन्होंने कहा एक काम करो, तुम स्टूडियो की जगह पे इसको आउटडोर एंकरिंग कर दो। तब भी मैं घबराया कि आउटडोर कैसे करूँगा। फिर वो समझ गए। तब उन्होंने कहा कि अच्छा एक काम करो, तुम, तुम जो पीटीसी करते हो तुम वही करो, बस उसमें दो चीज़ जोड़ दो। एक शुरू में तुम नमस्कार मैं हूँ shams tahir khan बोल देना, और एक में लास्ट में तुम कह देना कि इस खास इस विशेष में इतना ही, देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए आज तक। तो मैंने कहा ये तो मेरे लिए बड़ा आसान है, जाकर यही कर दिया। वो आया और वही वो anchor हो गया लिंक। तब पहली बार डर गया और मुझे लगा उस बॉस के बारे में, फिर उदय शंकर जी के बारे में, कि सामने वाले की आप दिमागी हालत या जहनी हालत या कौन डरा हुआ उस वक्त क्या है, नया नया सारी चीज़ें हैं, तो वो कैसे समझाता और आप कैसे समझते हैं, तो ये चीज़ें हमेशा याद रहती। तो मेरी ज़िंदगी में HONOR KILLING वो पहला शो था जिसकी मैंने एंकरिंग की थी।
उसके बाद तो खैर फिर वीकली शो जुर्म लॉन्च हुआ, फिर राज था, खौफ था, वारदात पंद्रह सालों से चला आ रहा है। क्राइम की बाकी जितनी बड़ी दूसरी खबरें होती है उसमें करता रहता हूँ, लेकिन आज भी मेरा जो प्यार है वो क्राइम रिपोर्टिंग ही है, एंकरिंग नहीं है। तो ये इसलिए बताना था कि आज जो मैं कहानी सुनाने जा रहा हूँ HONOR KILLING से जुड़ी हुई ये चीज़ थी मेरी। इस देश में HONOR KILLING के अगर सबसे बड़े इंसिडेंट की बात करें, जो पहली ऐसी खबर जिसने इस पूरे देश में एक तरह से भूचाल ला दिया, जिसने लोगों को सोचने पे मजबूर कर दिया, मेरे जैसा शख्स जो नहीं जानता था कि HONOR KILLING का मतलब क्या, खाप panchyat क्या है, पूरे देश ने जाना था। ये बात थी 2007 की। HONOR KILLING जब एक छोटे से इलाके से निकलकर पूरे देश के अखबारों की हेडलाइन बनी, टीवी पे हेडलाइन बनी, कई कई शोज़ बने, ये उस HONOR KILLING की कहानी है। और ये वो HONOR KILLING है जो हिंदुस्तान में पहला HONOR KILLING का मामला है जिसमें अदालत ने मौत की सज़ा दी थी। ये पहला ऐसा मामला है जिसमें सज़ा सुनाने के बाद महिला JUDGE थी, उन्होंने अपना ट्रांसफ़र करा लिया था क्योंकि उन्हें धमकियां मिल रही थी खाप panchyat से। ये पहला ऐसा मामला था जिसमें खाप panchyat ने इस फैसले के, कोर्ट के फैसले के बाद बाकायदा बड़ी-बड़ी रैलियां की, हाईवे जाम किए और ये भी कहा था कि जो भी इस कोर्ट के फैसले को मानेगा, गांव के लोग, उस बिरादरी के लोग, उनका हुक्का पानी बंद, उनके ऊपर पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना होगा। और हर खाप panchyat ने अपने लोगों से दस-दस रुपये फीस के तौर पे वसूले थे ताकि इस मुकदमे को आगे लड़ा जाए। ये पहला केस था जिसमें police वालों को भी सज़ा दी गई, police के ख़िलाफ़ भी एक्शन लिया गया। ये पहला केस था जिसमें जो चुने हुए एमपी और विधायक एमएलए, ये भी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें, एक तरफ पार्टी लाइन की तरफ जाएं, दूसरी तरफ गांव में इनके जाने पे पाबंदी, क्योंकि खाप panchyat का फरमान कि अगर तुम इसके ख़िलाफ़ गए, हमारी पॉलिसी के ख़िलाफ़ गए तो या इस गांव में नहीं आओगे, चुनाव में तुम्हें वोट नहीं मिलेंगे, तो वो भी डरे हुए थे। ये पहला केस था जिसमें पूरे वहाँ के आसपास की लोकल MEDIA की हिम्मत नहीं होती थी कि वो गांव में जाकर खाप panchyat के ख़िलाफ़ कुछ लिखे या दिखाए। तो कई सारी ये चीज़ें जुड़ी हुई थी और इसीलिए ये केस जो है वो आज भी याद किया जाता है। कहानी बबली और मनोज की है, जैसे आमतौर पे होता है। ये दोनों कैथल के पास एक गांव है, करोड़ा गांव, दोनों वहाँ रहते थे। मनोज के पिता की डेथ हो चुकी थी, चार भाई बहनों में सबसे बड़ा, पूरे घर की जिम्मेदारी उसी के ऊपर। उसका अपना मैकेनिक का शॉप था, साथ में वो पढ़ाई कर रहा था। बारहवीं तक अभी पढ़ाई नहीं की थी उसने। और उसी गांव में रहती थी एक लड़की बबली, जो मनोज से चार साल छोटी थी। मनोज की माँ जिस गांव से आई और बबली की जो मामा, वो सारे उसी गांव से। तो कायदे से इन लोगों का जो अपना एक सारी चीज़ें होती है गोत्र के हिसाब से ये माना गया था कि बबली और मनोज एक ही गोत्र के हैं, क्योंकि मामा और माँ ये वहीं से आते हैं जहाँ से बबली का भी ख़ानदान आता है। तो ये रिश्ते में भाई बहन होंगे, जबकि कोई दूर दूर तक रिश्तेदारी नहीं है। लेकिन वो खाप panchyat की अपनी सारी चीज़ें थी, अपने उनके नियम कानून थे, तो इसलिए ये दोनों शादी नहीं कर सकते। पर उस वक्त तक शादी की बात नहीं थी। 2005 में बबली और मनोज चूँकि बचपन से एक ही गांव में रहे, पले बढ़े, धीरे धीरे साथ जवान हुए, दोनों में दोस्ती थी, दोस्ती प्यार में बदल गया। 2005 तक मनोज और बबली एक दूसरे से इजहार कर बैठे और उन्होंने प्यार किया। अब दोनों फ़ोन पे भी लंबी लंबी बातें करते हैं। मनोज की माँ को ये बात पता थी, वो अपने बेटे को समझाती, क्योंकि घर का सबसे बड़ा इकलौता पिता थे नहीं, कमाने वाला वही था, कि ये गलत है, तुम मत करो, कोई भी गांव वाला panchyat रिश्तेदार तैयार नहीं होंगे तुम्हारी इस शादी के लिए बबली के साथ, क्योंकि गोत्र एक है। बट वह कहते हैं कि जब इश्क सवार हो जाता है सर पे तो कहाँ कोई सुनता है। मनोज के साथ भी यही था। मनोज की माँ हार कर फिर बबली की माँ के पास जाती है और कहती है कि ये दोनों इस तरीके से एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन शादी नहीं हो पाएगी, हो सकता है इनकी जान ही खतरे में पड़ जाए, तो आप भी अपनी बेटी को समझाएं। बबली की माँ भी बबली को समझाती है, बट दोनों नहीं सुनते हैं। दोनों का प्यार चलता रहता है पूरे दो साल तक। इस दौरान में तमाम रस्में, वादे, कस्में सब कुछ खा लेते हैं कि शादी करेंगे, एक साथ रहेंगे। इसी दौरान 2007 की बात आती है। 2007 में मनोज बारहवीं का एग्ज़ाम दे रहा था, एग्ज़ाम दे चुका था, रिज़ल्ट आ गया था, इंग्लिश में कंपार्टमेंट था, तो इंग्लिश का कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम देना था उसको। और इसी एग्ज़ाम को देने के लिए 5 अप्रैल 2007 को मनोज वहाँ से निकल जाता है। मनोज की माँ को ये लगा था कि वो एग्ज़ाम देने के लिए करोड़ा गांव से बाहर गया है, लेकिन कहानी कुछ और थी। मनोज और बबली इन दोनों ने पहले से तय कर लिया था कि गांव वाले घर वाले शादी कराएंगे नहीं और अब वक्त आ गया, हम दोनों चल के शादी कर देते हैं। तो 5 अप्रैल 2007 को मनोज गांव से निकल लेता है बारहवीं का कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम देने के नाम पर। उसके बाद ये लोग 7 अप्रैल 2007 को चंडीगढ़ के एक मंदिर में शादी कर लेते हैं, बिना घर वालों को बताए हुए। अब घर से मनोज गायब, घर से बबली गायब। पहले मनोज के माँ बाप को तो ये बाप माँ को ये लगा कि वो तो एग्ज़ाम देने गया, लेकिन जब बबली भी घर से गायब तो बबली के घर वालों को फिक्र सताने लगी। और उसके बाद उन्होंने जब पता किया, क्योंकि दोनों के प्यार की बातें दोनों के परिवार को पता थी, तो वो समझ गए कि ये दोनों भाग गए। बबली के घर वालों ने panchyat में जाकर शिकायत कर दी और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मनोज उनकी बेटी को लेकर भाग गया। खाप panchyat में बबली के अपने दादा गंगाराज वो शामिल थे।
उन्हें भी इस दोनों के प्यार की सुगबुगाहट मालूम थी। इसके बाद panchyat बैठती है और panchyat फैसला सुनाती है। कहा जाता है कि दोनों भाई बहन हैं, इसलिए इस इनके भागने और इनके प्यार को कोई कानूनी या फिर खाप panchyat की मुहर नहीं लगेगी। और panchyat ये फैसला सुनाती है कि इन दोनों को पकड़ के मार दिया जाए। ये फैसला बबली के भाई, बबली के मामा, बबली के चाचा और ख़ुद दादा उसमें शामिल थे, गंगाराज। इन सबको जब ये panchyat का फैसला आ जाता है, अब ये सब निकल लेते हैं ढूँढने के लिए। लेकिन बबली और मनोज कहाँ थे इनके बारे में कोई जानकारी नहीं। इसके बाद ये दूसरा काम ये करते हैं कि बबली के घर वाले 26 अप्रैल, 7 अप्रैल की ये बात है जब दोनों गायब हुए थे, 21 दिन के बाद, बल्कि 19 दिन के बाद police स्टेशन में जाते हैं और मनोज के ख़िलाफ़ एक कंप्लेंट लिखाते हैं, एफआईआर लिखाते हैं कि बबली का किडनैप करके वो उन्हें ले गया है। ये बात गांव के ज़रिए किसी तरह से मनोज तक पहुंचती है और बबली तक पहुंचती है कि मनोज को police ढूंढ रही है क्योंकि उसने बबली का किडनैप किया है। वक्त लगा मनोज तक ये बात पहुंचने में, लेकिन मनोज को अब लगा कि क्या करें। तो इसी के बाद 15 जून 2007 को मनोज चंडीगढ़ पहुंचता है और चंडीगढ़ के ही एक अदालत में जाकर ये कहता है कि उसने बबली से शादी कर ली है, दोनों बालिग हैं, ये रहे शादी के दस्तावेज़, ये सबूत। अदालत वो सारी चीज़ें देखती है, वो अपनी वकील के ज़रिए अदालत को बताता है कि तू के दोनों जिस जगह से आए वहाँ पे खाप panchyat काफ़ी मजबूत है और शायद उनकी शादी को मान्यता ना दें और उनकी जान को ख़तरा भी है। तो अदालत ने उनकी शादी को न सिर्फ मान्यता दी बल्कि स्टेट गवर्नमेंट को हुक्म दिया कि इन दोनों को police प्रोटेक्शन दिया जाए। और अदालत के कहने पर 5 police वालों को बबली और मनोज की सुरक्षा के लिए तैनात कर दिया गया। ये बात है 15 जून की। 15 जून को 5 police वालों की सुरक्षा और अदालत से शादी की मान्यता मिलने के बाद दोनों बेहद खुश। खुशी के बाद ये दोनों वहाँ से निकलते हैं और कहते हैं कि चूंकि अब अदालत ने भी मुहर लगा दी है तो अब हम गांव जा सकते हैं और police है ही हमारे साथ, तो दोनों बेफिक्र हो गए। इसके बाद दोनों वहाँ से चंडीगढ़ से bus लेकर कैथल अपने गांव के लिए रवाना होते हैं। लेकिन कुछ ही दूर जाने के बाद हैरत अंगेज़ तौर पर वो 5 police वाले अलग-अलग करके इन दोनों को अकेला छोड़ देते हैं और bus से उतर के चले जाते हैं। उनके जाने के बाद अब मनोज और बबली को लगा कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, ये police वाले अचानक हमें छोड़ कर जा रहे हैं। एक जगह पे वो उतरते हैं bus से। bus से उतरने के बाद एक पीसीओ से मनोज कॉल करता है अपनी माँ को, कहता है कि मैं ऐसी ऐसी बात है, कानून ने हमारा साथ दिया है, मैं अपने गांव आ रहा हूँ, लेकिन 5 police वाले हमें रास्ते में ही छोड़ कर चले गए हैं, मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ है, तो मैं अभी गांव नहीं आ पाऊँगा, अब मैं दिल्ली जा रहा हूँ और फिर दिल्ली से मैं जब देखूँगा सब कुछ ठीक है तो मैं गाँव आऊँगा।
ये आखिरी बातचीत थी मनोज की अपनी माँ से। फ़ोन रखने से पहले मनोज अपनी पत्नी बबली से भी अपनी माँ की बात करता है, कराता है। बबली अपनी सास से पूछती है कि क्या आप हमारी शादी को मान्यता देंगी? मनोज की माँ कहती है कि अब जो तुमने करना था कर लिया, अब तुम मेरी बहू हो तो मैं तुम्हें उतनी ही इज्जत दूंगी। वो खुश हो जाती है, फ़ोन कट जाता है। इसके बाद दोनों अब कैथल की जगह दिल्ली जाने वाली एक बस में सवार हो जाते हैं। लेकिन ये बस पीपली से करीब 20 किलोमीटर दूर एक जगह है रायपुर, वहाँ जब पहुँचती है तो अचानक एक एसयूवी गाड़ी आती है, बस को रोकती है। बस में कुछ लोग चढ़ते हैं। बबली और मनोज को बस से उतारते हैं और एसयूवी गाड़ी में बिठा लेते हैं और बिठा कर ले जाते हैं। जब वो ले गए उठाकर, जिस तरीके से ले गए, वहीं पे एक कॉन्ट्रैक्टर था जहाँ पे ये बस खड़ी थी, जहाँ से रोक के ले गए थे। उसने उस गाड़ी का नंबर नोट किया, उसने ये भी देखा, उन दोनों को भी देखा और फिर उसने पुलिस को इन्फॉर्म किया। लेकिन पुलिस को लगा कि कोई ऐसी बात है, कुछ पता नहीं किया। एसयूवी अब इन दोनों को लेकर एक गुमनाम जगह पे पहुंचती है। जो लोग थे उस एसयूवी में, उसमें बबली का भाई था, बबली के मामा थे, बबली के चाचा थे, एक ड्राइवर था। ये लोग दोनों को एक बंद कमरे में रखते हैं और सबसे पहले बबली की बुरी तरह पिटाई करते हैं। इसके बाद बबली का गला घोट के उसको मार देते हैं, उसके अपने घर वाले। बबली को मारने के बाद मनोज से कहा जाता है कि वो जहर पिए और उसके मुंह में जबरन जहर डाला जाता है, वो ज़बरदस्ती पिलाई जाती है और फिर उसके बाद उसका भी गला घोटा जाता है। बात आई गई हो गई। 9 दिन बीत जाते हैं। ये बात है 15 जून की। 9 दिन बाद 23 जून 2007 को कैथल से कुछ दूरी पर एक नाले में इन दोनों की लाश मिलती है। लाश किसी और पुलिस को मिली थी। पुलिस देखती है, लाश की शिनाख्त नहीं हो पाती है। पुलिस लाश के कपड़े, मनोज के शर्ट और जो लड़की के पाजेब थे पायल, वो अपने पास रख लेती है। कुछ मुड़ी तुड़ी तस्वीरें थीं जो गली हुई थीं या आसपास में पड़ी थी, वो भी उठा लेती है। और उसके बाद उन्हीं के ज़रिए बाद में पहचान होता है, उन शर्ट के ज़रिए और पाजेब के ज़रिए, कि ये लाश मनोज की थी और ये लाश बबली की थी। उसके घर वाले इसकी शिनाख्त करते हैं। जिस कॉन्ट्रैक्टर ने एसयूवी में उसको ले जाते हुए देखा था, उसने नोट किया था। बाद में उस एसयूवी और उसके ड्राइवर को पकड़ा जाता है और उसके बाद धीरे धीरे जब पुलिस जांच करती है तो तफ्तीश में पता चलता है कि इस कत्ल में बबली के भाई, बबली का मामा, बबली का चाचा, ये सारे लोग शामिल थे। कत्ल का ऑर्डर खाप panchyat में मौजूद उस वक्त बबली के दादा गंगा राज ने दिए थे खुद। पुलिस इनमें से 5 लोगों को गिरफ्तार करती है। गिरफ्तारी के बाद इसको लेके काफ़ी विरोध भी होता है इस गिरफ्तारी को लेके, लेकिन police अपना काम करती है और मुकदमे की शुरुआत होती है। इस दौरान में मनोज के माँ और घर वालों के ऊपर तमाम खाप panchyat का दबाव होता है, उनका हुक्का पानी, उनसे मिलना जुलना लोगों का बंद कर दिया जाता है, क्योंकि वो खाप panchyat के ख़िलाफ़ केस लड़ने पहुंच गए थे और माँ सबसे आगे आगे थी। तैंतीस महीने और पचास सुनवाई होती है, थर्टी थ्री मंथ्स गुजर जाते हैं, फिफ्टी हियरिंग्स होती है जिसमें करीब चालीस से पैंतालीस विटनेस होते हैं, जिसमें वो कॉन्ट्रैक्टर सबसे अहम था। बाद में उसी की निशानदेही पे एसयूवी गाड़ी मिलती है। उस एसयूवी गाड़ी से कुछ चीज़ें बरामद होती हैं, जैसे शर्ट के बटन और बाकी चीज़ें जो ये साबित करती हैं कि इस गाड़ी में मनोज और बबली थे। और उसके बाद आखिरकार उनतीस मार्च दो हज़ार दस को करनाल की ज़िला कोर्ट अपना फैसला सुनाती है। फैसला इनमें से चार लोगों को फांसी की सज़ा देती है। टोटल छः लोगों को पकड़ा था, जिसमें भाई, चाचा, मामा सारे लोग थे। लेकिन जो गंगाराज बबली के दादा, जो खाप panchyat, जिनके panchyat में फैसला आया था, चूंकि कत्ल के वक्त वो उस जगह पे मौका वारदात पर मौजूद नहीं था, इसलिए उसे फांसी की सज़ा नहीं दी गई, बल्कि उम्र कैद की सज़ा दी गई। उस एसयूवी का ड्राइवर जिसने किडनैपिंग में मदद की थी, पर वो कत्ल के वक्त मौजूद नहीं था, इसलिए उसको सात साल की सज़ा दी। चार को फांसी, एक को उम्र कैद और एक को सात साल। ये हुक्म आया, लेकिन इससे मनोज के घर वाले संतुष्ट नहीं थे, क्योंकि उनका मानना था कि इस दोनों की मौत के लिए जो सबसे बड़ा जिम्मेदार शख्स था वो खाप panchyat का वो शख्स था, यानी बबली का दादा गंगाराज, और उसी को उम्र कैद मिली। तो वो लोग फिर पंजाब हाई कोर्ट पहुंचते हैं। इधर जिनको फांसी की सज़ा हुई वो इस सज़ा के ख़िलाफ़ पंजाब हाई कोर्ट पहुंचते हैं और आखिरकार मार्च दो हज़ार दस में पंजाब हाई कोर्ट अपना फैसला सुनाती है। बबली के भाई जिसका नाम सुरेश था और जो बाकी को चार लोगों को फांसी की सज़ा करनाल ज़िला कोर्ट ने दी थी, वो चारों फांसी की सज़ा को उम्र कैद में बदल देती है। हालांकि जो ज़िला कोर्ट ने फैसला सुनाया वो खाप panchyat या फिर HONOR KILLING के मामले में हिंदुस्तान में पहला मामला था जिसमें किसी HONOR KILLING के मामले में फांसी की सज़ा दी गई हो। लेकिन उस सज़ा को बाद में Punjab and high court, Haryana high court ने उम्र कैद में तब्दील कर दिया। जबकि जो खाप panchyat का मेन गुनहगार बबली का दादा गंगाराज, उसे सबूतों के अभाव में बरी कर दिया गया। मामला इसके बाद सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट में जाने के बाद भी गंगाराज को बरी ही किया गया, बाकी की सज़ा उम्र कैद रही।
इस दौरान में जो करनाल हाईकोर्ट की जो JUDGE थी महिला, जिन्होंने फांसी की सज़ा दी थी चार लोगों को और एक को उम्र कैद, उनको लगातार धमकियां मिली। उन्हें कहा गया कि आपने ये फैसला सही नहीं किया और आपका अंजाम ठीक नहीं होगा। उन्होंने POLICE प्रशासन को पत्र लिखा और फिर बाद में इस डर की वजह से उन्होंने अपना करनाल की ज़िला अदालत से पंचकुला की अदालत में ट्रांसफ़र करवा लिया। ये दहशत और खौफ थी खाप panchyat की। जो पांच POLICE वाले भागे थे, जिनको खुद कोर्ट ने ये कहा था कि आप इन मनोज और बबली की आप हिफाजत करेंगे, और रहस्यमयी तरीके से उनके ऊपर शक यही था कि ये खाप panchyat और बबली के लोगों से मिले हुए थे। उनके खिलाफ अदालत ने आदेश दिया, उनमें से एक की नौकरी छीन ली गई, बाकी को कुछ कुछ वक्त की सज़ा हुई। मामला सिर्फ यहीं ख़त्म नहीं हुआ। फैसले के बाद पूरी खाप बिरादरी अलग अलग जगहों पे इन्होंने बड़ी बड़ी लंबी लंबी धरने प्रदर्शन किए और इस फैसले के ख़िलाफ़ गए। और ये भी हुआ कि जो भी मनोज के फैमिली वालों का सपोर्ट करेगा उसका हुक्का पानी बंद होगा, पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना होगा और हर शख्स से दस दस रुपये कहा गया खाप के जो panchyat के लोग थे वो दें कोर्ट फीस के तौर पे कि कोई इसको लेकर लड़ा जाएगा। लेकिन यही वो केस था जो बाद में फिर दिल्ली में बैठी हुई सरकार भी इसको जागी। पी चिदम्बरम तब होम मिनिस्टर थे और उसके बाद ये था कि देश में दो तरह का कानून नहीं चल सकता। और फिर खाप panchyat और HONOR KILLING को लेकर उस वक्त इस इंसिडेंट के बाद मनोज और बबली नया कानून बना, खाप panchyat के बहुत सारे अधिकार छीने गए, बात की गई और तब जाके ये मामला थोड़ा उसके बाद कम हुआ। लेकिन आज भी जब HONOR KILLING की कोई बात आती है तो हमेशा मनोज और बबली की ये कहानी ज़रूर लोगों को याद दिलाई जाती है, क्योंकि यही वो केस था जिसने HONOR KILLING और खाप panchyat इन दोनों के बारे में पूरे देश को एक तरह से झकझोरा और बताया कि ये मामला क्या था। अब थोड़ी सी जागरूकता आई है, लेकिन अभी भी ये नहीं कह सकते हम लोग कि खाप panchyat का असर नहीं है या बहुत ज़्यादा सारी चीज़ें हो गई हैं। टेक्नोलॉजी, मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट, बहुत सारी चीज़ें आई हैं, लेकिन अभी भी ख़ास तौर पर पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, देहात, पश्चिमी uttar pradesh, ये वो इलाके हैं जहाँ पर ये गोत्र और खाप panchyat लगभग उसी मजबूती से काम करती है और इनके ख़िलाफ़ जाने का मतलब बहुत बुरा होता है। बहुत सारे ऐसे गायब हुए जिनका आज तक पता नहीं चलता। मेरा अपना एक दोस्त है और इसी पेशे में है, नाम नहीं लूँगा, उसने भी, वो वेस्टर्न यूपी का है और इत्तेफाक से जब वो काम जहाँ करता था वहीं पे एक लड़की भी काम करती थी। दोनों में प्यार हुआ, दोनों ने शादी कर ली। दोनों को मैं अच्छे से जानता हूँ। पर गड़बड़ ये हुआ कि प्यार करने के बाद उसे पता चला कि इस लड़की का पुराना जो कनेक्शन और रिश्ता है वो उसके गांव से है।
और उस हिसाब से फिर वो गोत्र उसमें आ जाता है। तो घर वालों को पता चलेगा तो ये शादी नहीं हो सकती। उसने अपने बड़े भाई जिनका अच्छा खासा एक रुतबा है उस इलाके में, उनको बताया। उस वक्त मैंने भी बात की थी कुछ, बट ये था कि तुमको करना है कर लो, बस सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना, लौट के इस गांव में मत आना, आओगे तो तुम्हारी जान खतरे में होगी। हालांकि उसकी वजह से उसके भाई को भी काफ़ी कुछ झेलना पड़ा उस वक्त। क्यों? क्योंकि जो दूसरों के लिए जो कानून और जिस तरीके की चीज़ें बनाते हैं, जब अपने घर का कोई शख्स ऐसे चीज़ तोड़े तो फिर उसके ऊपर कैसे आप, तो वो भी बड़ा मुश्किल काम था कि panchyat और गोत्र के ख़िलाफ़ गांव उसके जाना। लेकिन खैर वो गया नहीं। लेकिन बहुत ज़माने के बाद सुना कि फिर वहाँ हालात थोड़े बदले, लोगों की सोच में बदलाव आया। अभी उसके दो बच्चे हैं, खुश है, और वो अब गांव भी जाता है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। तो ये थी कहानी खाप panchyat और HONOR KILLING की। अब मैं कुछ नोट करके लाया हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं। एक तो crime tak फैमिली के मेंबर अपने हिमानी, इनका जन्मदिन है, तो बहुत बहुत जन्मदिन बधाई हिमानी आपको। ये अंकेश कनवाल ने भेजा है। आकाश माली का भी जन्मदिन है, लेकिन कल है, तो आपको हैप्पी बर्थडे आकाश। नैन्सी चोपड़ा, इनका जन्मदिन है, नैन्सी बहुत बहुत बधाई हो, प्रिंस गुलाटी ने भेजा है। दुर्गा मंडल हैं, इनका भी जन्मदिन है, आपको बहुत बहुत बधाई, गौतम पासवान जी ने भेजा है। रानी सानवी हैं और निर्मल दास ने भेजा है, तो रानी सानवी का भी जन्मदिन है, बहुत बहुत बधाई। मधु नायक, इनका भी जन्मदिन है, शुभम नायक ने भेजा, आपको भी बधाई। और सुमित और सुजीत, ये दोनों जुड़वा हैं, इन दोनों का जन्मदिन है आज। और सुगम डुमरे ने भेजा है, तो सुमित और सुजीत आप दोनों को भी बहुत बहुत बधाई। इसके अलावा नागेंद्र बिल्लारी से हैं, कर्नाटक, इनकी आज एनिवर्सरी है, तो आपको पूरी crime Tak फैमिली की तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं विशेष। एक ख़ास बड़ा मेल लिखा है विजय यादव साहब। विजय यादव और रश्मि सिंह, ये दोनों लॉकडाउन में असल में अलग अलग हैं, फंसे हुए हैं। विजय यादव बेंगलोर में है, रहने वाले जमशेदपुर के हैं। इनकी वाइफ रश्मि सिंह इस वक्त जमशेदपुर में है। मार्च से ये मई आ गया, मई भी आधा ख़त्म हो गया। लॉकडाउन ने दोनों के बीच में दुनिया बना रखी है, दोनों मिल नहीं रहे हैं, जाने का कोई साधन नहीं है। अब शायद ट्रेन व्रेन खुली है तो मिल जाए। तो दोनों अलग अलग हैं, लेकिन विजय यादव जी ने कहा कि थोड़ा सा आप रश्मि सिंह को बताइएगा कि कैसे परेशानी है, वरना मैं ज़रूर आता। तो रश्मि जी, अब लॉकडाउन धीरे धीरे खुल रहा है, तो हो सकता है आप लोग जल्दी फिर एक साथ हो, मेरी भी यही दुआएं हैं। तो अपना ख्याल रखें आप लोग। इसके अलावा हरलीन रंधावा हैं, इन्होंने स्टोरी की एक लिस्ट भेजी है, जल्दी आपको सुनाता हूँ। हरलीन जी, वेंकटेश सावंत हैं, फौज में जाना चाहते हैं, इनको तमाम शुभकामनाएं आपको। वेंकटेश जी, आप बड़ी अच्छी सोच है, आप ज़रूर जाइए।
आ, इसके अलावा आकिल अहमद हैं, शेखर तिवारी केस का अपडेट पूछ रहे हैं। तो आकिल साहब, अभी तक शेखर तिवारी में लोअर कोर्ट में ही मामला है, चार्जशीट दाखिल हो चुकी है, केस की हियरिंग चल रही है, बाकी ज़्यादा कोई अपडेट नहीं है, अभी कोई फैसला आया नहीं है। विभूति जंसारी हैं, प्रोफेसर विभूति जंसारी साहब, शायद मैं अगर नाम गलत नहीं ले रहा हूँ, और इन्होंने बड़ा अच्छा मेल लिखा है प्रोफेसर साहब, थैंक यू वेरी मच. और इनकी मम्मी ने इन्हें बताया था कि crime tak की कहानी ये शायद यूएस में है, वहाँ पढ़ाते हैं, और मम्मी इनकी गुजरात में है, तो उसके बाद इन्होंने कहानी सुननी शुरू की। तो thank you professor Vibhuti ji. Geeta Majumdar हैं और नैरोबी से हैं ये। इन्होंने लिखा कि स्कूल खुलेगा तो क्या होगा, कैसे बच्चे क्या कैसे जाएंगे, कई देशों में खुल भी गया। मैं चीन के एक विजुअल देख रहा था कि बच्चों का स्कूल खुला है, कैसे सबसे पहले गेट पे उनको सैनिटाइज़ किया जा रहा है, वो बच्चा जूता उठा रहा है, फिर मास्क डस्टबिन में डालना है, फिर अंदर जाता है उसको पूरा सैनिटाइज़ किया जाता है, फिर बैग को किया जाता है, कई फेसेस में। तो मुझे लगता है अब ये सारी हर जगह यही तस्वीरें हमें देखने को मिलेंगी। सावधानी होगी, लेकिन वही है कि आप हमेशा के लिए सब कुछ बंद नहीं कर सकते हैं। तो गीता जी ये है कि स्कूल भी खुलेंगे, कॉलेज भी खुलेंगे, लेकिन थोड़ा अगर ये सारी चीज़ें मेंटेन हो तो वो ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा मीलाद जलीली हैं, ये अफ़गानिस्तान से हमारे crime tak फैमिली के मेंबर हैं। इन्होंने कहा है कि अगर आप अपनी कहानी के टाइटल इंग्लिश में भी लिखें तो हम जैसे लोगों को आसानी होगी समझने में। दीपक सामने सुन रहा है, क्योंकि हिंदी ये पढ़ नहीं पाते हैं लेकिन समझ जाते हैं। जरना पटेल हैं, हैरत अंगेज़, जो अभी एक crime tak पे शुरू किया है संडे सुबह नौ बजे, उन्होंने तारीफ़ किया और भी बहुत सारे ऐसे मेल आए आप लोगों का, तो थैंक यू. और कुछ सुझाव भी है उस पर भी अमल करेंगे। हरीश मंडाला साहब हैं, इन्होंने एक डीएम की कहानी भेजी है कि कैसे डीएम की कोठी में एक कंकाल मिलता है, लेकिन हरीश मंडाला जी आपने वो जगह के नाम नहीं बताई, तो अगर बताएं ये डीएम कहाँ के थे, किस जगह पे थी, तो मैं इसको पूरा इसका रिसर्च करता हूँ, फिर आपको ये कहानी ज़रूर सुनाता हूँ। धवल सेठ हैं, सोनू फोगट हैं, ये ब्रसेल्स से हैं, बेल्जियम, और इन्होंने काफ़ी अच्छा अच्छा मेल लिखा है। थैंक यू सोनू जी, आप लोग इसी तरह देखते रहे। पल्लवी आनंद हैं, एस एफ आलम हैं। ये रेटिंग इंडिया, उस दिन मैंने कहानी सुनाई थी और ये था कि MEDIA की आज़ादी को लेके कुछ और लोगों ने भी कहा था कि आपने पाकिस्तान और बाकी का तो बता दिया, पर ये नहीं बताया कि MEDIA की आज़ादी को लेके हमारी रैंकिंग क्या है। तो मैंने किसी से बोला कि हमारी ऑथेंटिक रैंकिंग बताई, लेकिन एक हमारी crime tak फैमिली के ही मेंबर हैं देवांशु धट, इन्होंने रैंकिंग भेजी है कि पाकिस्तान 145 पे है, हम 142 पे है, अफ़गानिस्तान 122 पे है। मतलब अगर हम इन तीनों की बात करें तो शायद अफ़गानिस्तान में ज़्यादा आज़ादी है, इसके बाद फिर इंडिया है, फिर पाकिस्तान है। तो 145, 142, लेकिन लेकिन ये रैंकिंग के हिसाब से जाएं तो हाँ फिर वही है तो, लेकिन आसपास है, लेकिन अफ़गानिस्तान की हालत थोड़ी यहाँ पे ठीक है। और ये देखिए आज अफ़गानिस्तान के crime Tak फैमिली मेंबर मिलाद जलीली साहब का भी मेल आया था। इसके अलावा पल्लवी आनंद हैं, एमी मलिक हैं, और ये इन्होंने आज एमी मलिक ने ही ये मनोज और बबली की कहानी की फरमाइश की थी। थैंक यू मलिक साहब। जशन चहल हैं, एफबीआई की कहानी सुनना चाहते हैं, जल्दी सुनाता हूँ आपको। नैना पोल है और ये ट्रेन ब्लास्ट के बारे में उन्होंने लिखा, जब मुंबई में सीरियल ब्लास्ट हुआ था तब इनके फादर हॉस्पिटल में थे और नैना का कहना था कि पलवेल से शायद ये डेली हॉस्पिटल से वापस आती थी, ट्रेन पकड़ती थी और जाती थी। उस दिन इनके फादर ने पता नहीं क्यों डांटा और जल्दी घर भेज दिया, शायद उन्हें कुछ लग रहा था कि ऐसा हो सकता है। और अगर ये इनका कहना है कि मुझे जल्दी उस दिन मेरे फादर ने घर ना भेजा होता तो शायद मैं भी उन्हीं में से किसी एक ट्रेन में सवार होती। तो ऊपर वाला सब ठीक रखता है नैना जी, थैंक यू. पार्था दास हैं, ये बीएसएफ में हैं और बांग्लादेश बॉर्डर पे पोस्टेड है। लॉकडाउन में ये भी फैमिली से बहुत दूर है। पार्था दास जी ने कुछ कहा है अपनी आर्मी से रिलेटेड कहानी, तो मैं पार्था जी जल्दी आपको सुनाता हूँ, कुछ कहानी शॉर्टलिस्ट करके रखा हूँ। पवन मंगलानी है, शहीद उधम सिंह की कहानी सुनना चाहते हैं। ज्ञान प्रकाश श्रीवास्तव हैं और इन्हें मिलना भी है, बात भी करना है, तो ज्ञान प्रकाश श्रीवास्तव जी जल्दी मुलाकात होगी और आपसे फ़ोन पे ही बात होगी। देवांशु ढत हैं, जिनके बारे में मैंने बताया लिस्टिंग जो लिस्ट भेजी थी। कृष्णा है हैदराबाद से, इसके अलावा वर्धन सिंघल हैं और ये नादी ज्योतिषी के बारे में कहानी सुनना चाहते हैं, जल्दी सुनाता हूँ आपको। ग्रेसी हैं नेपाल से और मोनू राजपूत हैं। आप तमाम लोगों का मेल लिखने के लिए, सुझाव के लिए, तारीफ़ के लिए, शिकायतों के लिए शुक्रिया। तो आज इतना ही। जैसा कि शुरू में आपको बताया था कि इंडिया में कोरोना के पॉजिटिव केसेस एक लाख क्रॉस कर चुका है आज। तीन हज़ार के करीब मौत हुई है। नंबर वन पे महाराष्ट्र है, नंबर टू पे गुजरात है, नंबर थ्री पे दिल्ली है। तो आज इतना ही। कल रात नौ बजे फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.